Gyansindhu Coaching Classes पर आप सभी का स्वागत करता हूं। पहले तो 14 सितंबर हिंदी दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं हैं। हमारी मातृभाषा हिंदी, हमारी माँ हिंदी, हिंदी इतनी आसान कि लोगों के जहन में उतर जाती है। हमारी मातृभाषा बहुत मीठी है, है ना। चलिए, संदीप तिवारी जी, हिंदी का संधि विच्छेद देखो, हिन, ठीक है, द और बड़ी ई, ये ऐसे हिंदी बनता है। चलिए, नृपति दिलीप है, इसके 15 श्लोक हैं, आज सारे के सारे हम खत्म कर देंगे, टेंशन कोई नहीं है। नृपति दिलीप पाठ। वैवस्वतो मनुर्नाम माननीयो मनीषिणाम आसीत आद्यः प्रणवः छंद शाम इव। तो वैवस्वतो मनुर्नाम, वैवस्वत का अर्थ होता है सूर्य का पुत्र, मनुर्नाम। तो वैवस्वत अर्थात सूर्यपुत्र मनु, मनु नाम के, मनुर्नाम मतलब मनुः नाम के, वैवस्वतो सूर्यपुत्र मनुः नाम के, वैवस्वत तो आप ऐसे लिखेंगे, वैवस्वत मनु नाम के, माननीयो माने सम्माननीय, मनीषिणाम माने विद्वानों में, वैवस्वत नाम के विद्वानों में माननीय सम्माननीय, आसीत माने थे, महीक्षित माने पृथ्वी पर, आद्य माने आदि पुरुष, प्रणवः छंद, प्रणवः छंद माने प्रणव छंद, और प्रणव छंद कौन सा है? ओंकार। ये क्या है? ओंकार एक प्रणव छंद है, प्रथम छंद है, और प्रणव छंद का मतलब है प्रारंभिक छंद है, पहला छंद है। तो प्रणव छंद साम इव, छंद साम माने छंद की, इव माने भांति, प्रणव छंद ओंकार की भांति वैवस्वत मनु नाम के आदिकाल में पृथ्वी पर प्रथम सम्माननीय विद्वानों में माननीय राजा हुए। समझ में आया? विद्वानों में सम्माननीय वैवस्वत मनु नामक राजा हुए, और वे राजाओं में उसी प्रकार प्रथम थे जैसे वेदों में ओंकार। प्रणवः छंद साम यु, जैसे वेदों में ओंकार प्रथम है, ओम शब्द प्रथम है, प्रथम छंद ओम है, तो उसी प्रकार वैवस्वत मनु नाम के सम्माननीय विद्वानों में सम्माननीय राजा हुए। आसीत माने थे महीक्षिताम महीक्षिताम माने राजाओं के प्रथम, ठीक है? महीक्षिताम माने पृथ्वी, महीक्षित माने पृथ्वी होता, मही मही माने पृथ्वी, और इच्छित जिसकी इच्छा के अनुसार पृथ्वी चलती है उसको कहते हैं महीक्षित। महीक्षित का मतलब होता है पूरा का पूरा राजा। तो प्रथम, जैसे वेदों में प्रथम छंद ओंकार है, ठीक उसी प्रकार वैवस्वत नाम के विद्वानों में सम्माननीय राजाओं में प्रथम राजा धरती पर हुए। अब आगे देखो दूसरे श्लोक में क्या अच्छा इसका संदर्भ कैसे लिखोगे कि प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक संस्कृत दिग्दर्शिका के नृपति दिलीपः नामक पाठ से लिया गया है। महाकवि कालिदास के रघुवंश महाकाव्यम के प्रथम सर्ग का श्लोक है, ठीक है। आगे है, तद अन्वे शुद्धिमति प्रसूता शुद्धिमत्तरः दिलीप इति राजेंदु इंदुः क्षीर निधाव यु. ठीक, तद अन्वे, तद माने उनके, अन्वे माने वंश में, तद अन्वे, तत् माने उनके, अन्वे माने वंश में, तद अन्वे अर्थात उनके वंश में शुद्धिमति, शुद्धिमति, शुद्धिमति माने शुद्ध, शुद्धिमति माने शुद्ध, शुद्ध बुद्धि वाले, प्रसूता माने उत्पन्न हुए, शुद्धिमत्तरा शुद्ध बुद्धि वाले, शुद्धिमत्तरा मतलब शुद्धि, शुद्ध आचरण वाले, पवित्र आचरण वाले, शुद्धिमत्तरा पवित्र आचरण वाले, शुद्ध बुद्धि वाले उत्पन्न हुए दिलीप, राजा दिलीप इति इस प्रकार राजेंदु, राजेंदु राजाओं में श्रेष्ठ, राज इंदु, राजधन इंदु गुण संधि है, राज इंदु, राजधन इंदु, इंदु, तो ये समझो राजधन इंदु, और ये इंदु अलग से पढ़ना है तो राजेंदु अलग पढ़िए और इंदु क्षीर निधाव यु अलग पढ़िए। तो तद अनवे उनके वंश में शुद्धिमत्ति माने पवित्र शुद्ध, प्रसूता माने उत्पन्न हुए, शुद्धिमत्तराह शुद्ध आचरण वाले, पवित्र आचरण वाले दिलीप, पवित्र आचरण को मानने वाले दिलीप राजाओं में श्रेष्ठ, राजेंदु इति, राजेंदु इति मतलब राजाओं में श्रेष्ठ, इंदु क्षीर निधाव यु, जैसे क्षीर सागर में, क्षीर निधाव माने क्षीर सागर में, यु माने की भांति, जैसे क्षीर सागर में चंद्रमा उत्पन्न होता है उसी प्रकार शुद्ध, अतिशुद्ध वंश में अत्यंत पवित्र आचरण वाले राजा दिलीप राजाओं में श्रेष्ठ पैदा हुए। ठीक उसी प्रकार जैसे क्षीर सागर में चंद्रमा पैदा होता है। समझ में आ गया? तद अन्वे उनके वंश में शुरुआत से देखो, वैवस्वत मनुर्नाम माननीयो महीति मनीषिणाम। वैवस्वत मनु नाम के विद्वानों में सम्माननीय राजाओं में प्रथम हुए। ठीक उसी प्रकार राजाओं में प्रथम जैसे वेदों में प्रथम छंद ओंकार की भांति वैवस्वत नाम के मनु राजाओं में प्रथम विद्वानों में सम्माननीय राजा हुए और तद अन्वे उनके वंश में शुद्धिमत्ति प्रसूता शुद्धिमत्तरा शुद्धिमति माने शुद्ध, प्रसूता माने उत्पन्न हुए, शुद्धिमत्तरा माने शुद्ध आचरण वाले, शुद्ध आचरण वाले राजा दिलीप, राजेंदु राजाओं में श्रेष्ठ राजा दिलीप पैदा हुए, जैसे क्षीर सागर में चंद्रमा पैदा होती है। अब देखो तीसरे में क्या गुण बताए गए? भीम कांतै नृप गुणैः बभूव उपजीविनाम अदृश्य चाभिगम्य चा यादो रत्नैवार्णवः। भीम कांतैः नृपगुणैः सह बभूव उपजीविनाम। भीम कांतैः माने भय कारक, भीम माने क्या होता? भय कारक। कांतैः माने प्रियों से, उपजीविनाम माने सेवकों का, ठीक है, और बभूव माने हुआ, उपजीविनाम माने सेवकों का, सा माने वह। अदृश्य चा अभिगम्य चा, अदृश्य चा अभिगम्य चा, तो अदृश्या माने तिरस्कार रहित, अदृश्य दृश्य, दृश्य माने तिरस्कार करना और अदृश्य माने तिरस्कार या अपमान से रहित, अभिगम्य चा और सेवित, अभिगम्य चा और सेवित, यादो रत्नैः इव अर्णवाह, यादो रत्नैः इव अर्णवाह, जैसे अर्णवाह माने समुद्र होता है, ठीक है, यानी वो राजा जो दिलीप था, विशाल, जैसे विशाल जल, जल के जंतुओं के कारण सागर अनुलंघनीय है, किंतु रत्नों के कारण पास जाने योग्य होता है, है ना। सागर में क्या होता है, आ, लांघ नहीं सकते हो आप सागर को, सागर को लांघ नहीं सकते हो। क्यों? क्योंकि ढेर ढेर सारे बड़े बड़े विशाल जल जंतु हैं, इसलिए भी नहीं लांघ सकते हो, और बड़ा भी है इसलिए नहीं लांघ सकते हो, ठीक है। तो रत्नों के कारण उसके पास जा सकते हो, जैसे उसमें रत्न है समुद्र में तो उसके पास जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसको लांघ नहीं सकते हो, क्योंकि जीव जंतु उसमें बहुत भयंकर वाले भी रहते हैं और विशाल भी है। ठीक वैसे ही राजा दिलीप भी प्रताप आदि गुणों के कारण तो जो उसके आश्रित जन थे उसके लिए तो अनुलंघनीय था, अनतिक्रमणीय था, लेकिन दया, उदारता आदि तमाम मृदु गुणों के कारण आश्रय लेने योग्य था वो, ठीक है, या आश्रय लेने योग्य वो था। <clears throat> तो समझ में आया? सबसे पहले देखो भीम, भीम कांतई ही भय कारक, कांतई ही माने प्रियों से, भय कारक है कांतई ही नृप, राजा जो है गुणई ही गुणों के कारण, बभू माने हुआ, उपजीविनाम माने सेवकों से, अदृश्य चा, अदृश्य माने तिरस्कार रहित, अनतिक्रमणीय कह सकते हो, अभिगम्यश्चा अनतिक्रमणीय यानी तिरस्कार रहित और अनतिक्रमणीय कह सकते हो, अभिगम्यश्च चा और आश्रय लेने वाला था, अभिगम्य चा मतलब आश्रय लेने वाला था। यादोह यादह रत्न इव अर्णवः, जैसे आश्रय लेने वाला ये यूं था क्योंकि यादह रत्नई इव अर्णवा, क्योंकि समुद्र की भांति जैसे समुद्र में रत्न होते हैं, ठीक उसी प्रकार राजा दिलीप में रत्न थे। और वो रत्न कौन कौन से थे? दया, उदारता, मृदु, मृदुता, उसमें ऐसे रत्न थे। तो ठीक उसी प्रकार मतलब ये है कि जैसे सागर को लांघा नहीं जा सकता, सागर का अतिक्रमण नहीं किया जा सकता, वैसे आश्रित जनों के लिए अतिक्रमण करने योग्य वो राजा दिलीप नहीं था, उसका कोई अतिक्रमण नहीं कर पाता था। उपजीविनाम माने सेवकों के द्वारा, बभू माने हुआ, ठीक है, अनतिक्रमणीय अदृश्य चा अनतिक्रमणीय हुआ, लेकिन अभिगम्य चा, लेकिन आश्रितों के लिए, आश्रित अभिगम्य चा मतलब पास जाने योग्य था, पास जाने योग्य था। यादो रत्नयु अर्णवा, जैसे कि अर्णव समुद्र के पास लोग लांग तो नहीं सकते, अतिक्रमण तो नहीं कर सकते, लेकिन उसके पास चले जाते हैं। तो इस प्रकार वो राजा दिलीप थे, ठीक है, आप उनके पास नहीं जा सकते थे, परंतु क्या था, जैसे समुद्र में बड़े बड़े जल जंतु भी रहते हैं, ढेर सारे विशाल काय जीव जंतु भी रहते हैं, लेकिन कारण यह है कि उनके डर के मारे कोई उसको लांघता नहीं है, उसका कोई अतिक्रमण समुद्र का नहीं करता है। तो जीव जंतु और लेकिन रत्नों के कारण समुद्र के पास सभी जाते हैं, रत्नों के कारण समुद्र के पास सभी चले जाते हैं और समुद्र के में रत्न निकाल लाते हैं। तो रत्न उसमें भी थे राजा दिलीप में, और वो रत्न थे कौन कौन से राजा दिलीप के पास? दया, मृदुता, कोमलता, आर्द्रता, ये सब गुण थे राजा दिलीप में, ठीक है? ये सारे गुण राजा दिलीप में थे, लेकिन एक ही गुण नहीं था कि उसका कोई अतिक्रमण नहीं कर सकता था, इसलिए आप भी यही सोचिए कि अतिक्रमण उसका कोई नहीं कर सकता था। हम्म चलो अगला देखिए, अगला है रेखा मात्रमपि। रेखा मात्रमपि अर्थात रेखा मात्र भी, रंच मात्र भी। रेखा मात्रम का मतलब होता है रंच मात्र भी। ठीक है बच्चों, एक बार शेयर कर दो भाई, आज कम ही लोग जुड़े हो, साहित्य हिंदी का है, सामान्य वालों के लिए नहीं है, तो इसका मतलब आप जुड़ेंगे ही नहीं। ठीक है, एक बार शेयर कर दो, फिर आपका अगर नहीं है तो आप मत देखिए, ठीक है, अगर आपका नहीं है तो आप मत देखिए। तो भीम कांतई, अच्छा ये तो हो गया रेखा मात्रमपि, रंच मात्र भी, रेखा मात्रमपि रंच मात्र भी, क्षोणात माने प्रचलित, क्षोणात माने क्या होता है? प्रचलित। आत्मनो वर्तमनः, आमनो, ठीक है आत्मनो नहीं है, आमनोह वर्तमनः। आमनोह का अर्थ होता है मनु के समय से, वर्तमनः माने मार्ग, परम माने परम, उस परम मार्ग को रंच मात्र भी नहीं हटा। आमनोह माने मनु पर्यंत से, आसमुद्रम माने समुद्र पर्यंत, तो ठीक उसी प्रकार आमनोह माने मनु पर्यंत से, यानी मनु के समय से जो वर्तमान माने मार्ग चला आ रहा था, जो परम मार्ग मनु के वंश से चला आ रहा था, क्षुणात वाम आमनोह वर्तमना, उससे रेखा मात्र भी, रंच मात्र भी क्षुणात यानी कि विचलित नहीं हुआ। क्षुणात मतलब प्रचलित जो मार्ग था, क्षुणात माने चल रहा मार्ग या प्रचलित मार्ग जो था मनु पर्यंत से, उससे रंच मात्र भी नहीं हटा। न व्यतीयुः, न व्यतीयुः अलग नहीं थी, न व्यतेयुः अलग नहीं थी, प्रजा तस्य उसकी प्रजा नियंतुम नेमि वृत्तयाः, नियंतुम माने सारथी के, नेमि वृत्तया माने रथ के पहिए का घेरा, यानी उस चतुर शासक रूपी सारथी द्वारा जो रथ शासन रूपी रथ के पहियों के समान प्रजा मनु के मार्ग रूपी लीक से तनिक भी नहीं हटती थी। यानी उस चतुर शासक रूपी सारथी, शासक रूपी सारथी नियंतु, नियंतु का अर्थ क्या होता है? सारथी के, नेमि वृत्तया रथ के पहिए का घेरा, नेमि वृत्तया मतलब रथ के पहिए का घेरा, नियंतुम माने सारथी के, यानी शासक रूपी सारथी कौन है? राजा दिलीप है।
और नेमि वृत्त्या रथ का पहिया रूपी कौन है? प्रजा है। प्रजा तस्य, उस राजा दिलीप, जो राजा सारथी रूपी राजा दिलीप है, उसकी प्रजा रूपी रथ की पहिया न व्यतीयुः नहीं हटी, रेखा मात्रमपि रंच मात्र भी क्षुणात प्रचलित आमनोह वर्तमना मनु के समय, मनु के मार्ग से परम, जो परम मनु का मार्ग था उस परम मनु के मार्ग से, परम मनु के मार्ग के लीक से तनिक भी विचलित वो प्रजारूपी रथ की पहिया नहीं हुई, क्योंकि शासक रूपी सारथी राजा दिलीप उसको चला रहे थे। बेटा आप लोग शेयर नहीं किए हो, इसका मतलब है आकार सदृशः प्रज्ञया सदृशम सदृशा प्रज्ञया सदृशा आगमः आगमैः सदृश आरंभ आरंभ सदृश उदयः। आकार सदृश प्रज्ञा, आकार के समान बुद्धि वाले। आकार सदृश प्रज्ञा, प्रज्ञा माने होता है बुद्धि, आकार के समान बुद्धि वाले। प्रज्ञया सदृश आगमः, प्रज्ञा और प्रज्ञा मतलब बुद्धि के समान आगमः, वेद शास्त्र में परिश्रम करने वाले, वेद शास्त्र में पारंगत। प्रज्ञा और बुद्धि के समान, प्रज्ञा सदृश और बुद्धि के समान आगमः यानी वेद शास्त्र में पारंगत, और आगमैः सदृश आरंभा और वेद शास्त्रों के समान आरंभ करने वाले, वेद शास्त्रों के अनुकूल आरंभ करने वाले, और आरंभ सदृश उदयः और आरंभ किए गए कार्यों के अनुरूप फल वाले, उदय माने फल वाले, उदय वाले, उन्नति वाले, आरंभ के समान उन्नति वाले, वे राजा दिलीप आकृति के समान बुद्धि वाले और बुद्धि के समान वेद शास्त्रों में पारंगत और शास्त्रों के समान उनका प्रारंभ होता था और आरंभ के समान ही उनकी उन्नति होती थी। अब देखो, प्रजा नामे भूत्यर्थम सताभ्यो बलिम अग्रहीत सहस्त्र गुणम उत्सृष्टम आदत्ते ही रसम रवि। प्रजा नाम एव प्रजा के भूति अर्थम अर्थात कल्याण के लिए, प्रजा नाम एव प्रजा के ही भूत भृत्यर्थम, भृत भृत्य है भृत्य भृत्य, और भृत्य माने सेवा, भृत्य माने सेवा, अर्थम माने के लिए, प्रजा की सेवा के लिए ही सा माने वो, ताभ्यो माने उन सबसे, बलिम माने टैक्स कर, अग्रहित माने लेता था।
ठीक है, वो राजा दिलीप प्रजा से के ही वृत्त्यर्थम सेवा के लिए सा माने वो ताभ्यो माने उन सबसे बलिम ग्रहित कर लेता था। सहस्त्र गुणम उत्सृष्टुम आदत्ते, और उसके हज़ार गुना, सहस्त्र गुणम मतलब हज़ार गुना उत्सृष्टुम माने उत्पन्न करके आदत्ते माने देने वाला ही माने क्योंकि रसम रवि ही। रसम माने जल, रवि माने सूर्य। जिस प्रकार सूर्य थोड़ा जितना जल पृथ्वी से ग्रहण करता है, जिस प्रकार सूर्य जितना जल पृथ्वी से ग्रहण करता है और उसके हज़ार गुना वापस कर देता है पृथ्वी को, ठीक उसी प्रकार प्रजा के कल्याण के लिए ही राजा दिलीप कर लेते थे और उसके हज़ार गुणा सहस्त्र गुणम उत्सृष्टुम आदत्ते, हज़ार गुणा उत्सृष्टुम माने उत्पन्न करके आदत्ते माने प्रदान करते थे, उनको दान देते थे। सेना परिच्छदस्तस्य द्वयमेव अर्थ साधनम शास्त्रेषु कुंठिता बुद्धिम उर्वी धनुषी चातता। सेना परिच्छदस्तस्य, सेना परिच्छदः तस्य, सेना तो परिच्छद थी, मतलब तस्य माने उनकी सेना परिच्छदः, सेना तो मात्र परिच्छद थी। परिच्छद का मतलब समझते हैं आप, उपकरण मात्र थी, शोभा मात्र थी। परिच्छद माने शोभा या उपकरण। सा, ठीक है, सेना परिच्छदः तस्य, सेना तो उनके लिए उपकरण मात्र थी। द्वयम एव अर्थ साधनम, द्वयम एव अर्थ साधनम, और द्वयम माने दो ही तो साधन थे, अर्थ साधनम, द्वयम एव अर्थ साधनम, और उनकी सफलता के मात्र दो ही साधन थे। क्या? द्वयम एव अर्थ साधनम, उनकी अर्थ साधन के दो ही साधन थे। उनकी सफलता, अर्थ मीन्स यहाँ पे सफलता ले लीजिए, तो द्वयम एव अर्थ साधनम, दो ही उनकी सफलता के साधन थे। शास्त्रेषु अकुंठिताः बुद्धि, शास्त्रेषु अकुंठिताः बुद्धि, शास्त्रों में उनकी बुद्धि अकुंठित थी, यानी शास्त्रों में उनकी बुद्धि कुंठित नहीं थी। अब आप कहेंगे कुंठित नहीं थी, अकुंठिता मतलब क्या थी? कभी न रुकने वाली। अकुंठिता माने कभी न रुकने वाली बुद्धि थी। शास्त्रेषु अकुंठिता बुद्धि उर्वीम धनुष चातता, उर्वी मौरवीम, ठीक है, मौरवी लिखा है, मौरवी, ठीक है, बुद्धि मौरवी, मौरवी माने होता है प्रत्यंचा, धनुष चातता, धनुष चातता माने धनुष पर चढ़ी हुई प्रत्यंचा, ठीक है।
धनुष चातता मतलब क्या होता है? धनुष पर चढ़ी हुई और, और मौरवी माने प्रत्यंचा। मौरवी धनुष चातता, धनुष पर चढ़ी हुई प्रत्यंचा। दो ही तो उनकी सफलता के साधन थे। एक तो शास्त्रों में अकुंठित बुद्धि, अप्रतिहत बुद्धि, कभी न रुकने वाली बुद्धि। सेना परिच्छदः तस्य, सेना परिच्छदः तस्य, सेना तो केवल उनका आवरण मात्र थी, दिखावा मात्र थी, शोभा मात्र थी। और द्वयम एव अर्थ साधनम, दो ही तो उनकी सफलता के साधन थे। शास्त्रेषु अकुंठिता बुद्धि, शास्त्रों में अप्रतिहत ज्ञान, अप्रतिहत बुद्धि। और मौरवी धनुष चातता, धनुष चातता, धनुष में, धनुष में मौरवी माने प्रत्यंचा, ठीक है, चातता माने चढ़ी हुई, मौरवी धनुष चात, चातता, धनुष पर चढ़ी हुई प्रत्यंचा और शास्त्रों में अकुंठित बुद्धि, यही तो दो चीजें उनकी सफलता की साधन थी। तस्य संवृत मंत्रस्य गूढ़ाकारेंगितस्य च और फलानुमेया प्रारंभाः संस्काराः प्राक्तना यु. आठवां देखिए क्या कह रहा है, तस्य संवृत मंत्रस्य, संवृत मंत्र से माने होता है मंत्रणा को गुप्त रखने वाले, ठीक है, मंत्रणा को गुप्त रखने वाले, तस्य माने उनके, राजा दिलीप के, संवृत मंत्रस्य मंत्रणा को गुप्त रखने वाले गूढ़ आकारेंगितस्य च, गूढ़ाकारे, गूढ़ माने गुप्त, आकार माने मुखाकृति, यानी कि गुप्त शारीरिक चेष्टाओं वाले राजा दिलीप, फलानुमेया प्रारंभा, फलों से ही जाने जाते थे, फलानुमेया फलों से ही जाने जाते थे, प्रारंभा संस्काराः जन्म के संस्कारों की, प्राक्तना यु पूर्व की भांति, प्राक्तना यु मतलब पूर्व जन्म के संस्कारों की भांति फलों से ही जाने जाते थे। कौन? राजा दिलीप। तस्य संवृत मंत्रस्य, उस गुप्त मंत्रणा वाले, और गूढ़ आकारा, आकार इंगितस्य चा, और गूढ़ आकार और गुप्त शारीरिक, आकार माने शारीरिक, इंगितस्य माने चेष्ट, इंगित माने इशारा या चेष्टाओं वाले, गुप्त शारीरिक चेष्टाओं वाले दिलीप के फला माने कार्य, प्रारंभा संस्कारा प्राक्तना यु, प्राक्तना माने पूर्व, प्राक्तः माने पूर्व, संस्कारा प्रारंभा माने जन्म के, जन्म पूर्व जन्म के संस्कारों की भांति फलों से ही जाने जाते थे। ठीक है, फलों से ही जाने जाते थे, फलानुमेया फलों से ही जाने जाते थे। प्रारंभा माने पूर्व, संस्कारा माने संस्कार, पूर्व जन्म के संस्कारों की भांति। जुगोप आत्मान आत्मानं त्रस्तो भेजे धर्मम नातुरः। जुगोप, जुगोप का अर्थ है रक्षा करते थे। जुगोप मीन्स क्या होता है? रक्षा करते थे। जुगोप मीन्स रक्षा करते थे। अब ये किसकी रक्षा करते थे? जुगोप आत्मानम आत्मानमत्रस्तो आत्मानम अत्रस्तः। जुगोप माने रस्ता रक्षा करते थे, आत्मानम अत्रस्तः, अत्रस्तः माने बिना डरे हुए। ठीक है, राजा दिलीप जो है निर्भीक होकर के बिना डरे हुए रक्षा करते थे। भेजे माने पालन करता था, पालन करते थे। धर्मम अनातुराह, धर्म की बिना घबराए हुए। धर्मम माने धर्म की बिना घबराए हुए, यानी कि धैर्य पूर्वक। राजा दिलीप निर्भीक होकर अपनी रक्षा करते थे और धैर्य पूर्वक अपने धर्म का पालन करते थे। ठीक है, धर्मम अनातुरा, अनातुर का मतलब होता है बिना आतुर, बिना किसी डर के। जुगोप माने रक्षा करते थे, आप आत्मानम माने अपनी, अत्रस्तो माने निर्भीक होकर के, ठीक है, भेजे माने पालन करते थे, भेजे माने पालन करते थे, धर्मम अनातुरा धर्म का बिना डरे हुए, यानी कि बिना आतुर, बिना घबराए हुए, आतुर माने घबराना, ठीक है। आगृधनु आददे स अर्थम असक्तः सुखम अन्वभूत। ठीक, आगृधनु माने लोभ रहित थे। गृधनु माने होता है क्या? लोभ, और अगृधनु माने लोभ रहित। अगृधनु आददे, आददे माने ग्रहण करते थे, लोभ रहित होकर के वे ग्रहण करते थे। सा अर्थम असक्तः, और वे धन में अनासक्त थे। ठीक है, अर्थः अर्था माने धन भी कह सकते हो, अर्था माने सुख भी कह सकते हो, अर्था माने लाभ भी कह सकते हो, ठीक है। तो अर्थम असक्तः, वे सुखों में आसक्त थे, सुखों में उनकी आसक्ति, उनकी चाह नहीं थी। सुखम अन्वभूत, और सुखों का अनुभव करते थे। असक्ता सुखम अन्वभूत, असक्ता मतलब अनासक्त होकर के, आसक्ति रहित होकर के सुखम अनुभूत, सुख का अनुभव करते थे। एक बार फिर से देख लो, जुगोप आत्मानम अत्रस्तो, बिना डरे हुए अपनी रक्षा करते थे, भेजे माने पालन करते थे, धर्म माने धर्म का, अनातुरा माने बिना घबराए हुए, अग्रधनु लालच नहीं करते थे, आददे माने प्राप्ति का, ठीक है, आददे माने ग्रहण करते थे, लोभ रहित होकर किसी भी चीज को प्राप्त करते थे या ग्रहण करते थे, आददे माने ग्रहण करते। सह अर्थम असक्तः, सह अर्थम असक्तः, वे सुख सुख में असक्त नहीं थे, ठीक है। सा अर्थम असक्तः सुखम अनुभूत, और वो आसक्ति रहित होकर के सुख का अनुभव करते थे। ज्ञाने मौनम क्षमा शक्तौ त्यागे श्लाघा विपर्ययः गुणा गुणानुबंधित्वात् तस्य सप्रसवा इव। ज्ञाने मौनम, ज्ञाने मौनम, उनके ज्ञान होने पर भी मौन रहना। क्षमा शक्तौ, शक्ति होते हुए भी क्षमा कर देना, शक्ति होते हुए भी क्षमा कर देना, ज्ञान होने पर भी मौन रहना। त्यागे श्लाघा विपर्ययः, त्यागे, त्यागे माने त्याग करने पर, त्याग करने के समय, त्यागे माने दान करने के समय या त्याग करने के समय, श्लाघा माने प्रशंसा से, विपर्यय माने विपरीत, प्रशंसा रहित, त्यागे त्याग में प्रशंसा रहित, यानी दान देने में भी प्रशंसा रहित। अनुबंधित्वात् गुणा गुणान अनुबंधित्वात् का अर्थ होता है साथ साथ रहने के कारण, ठीक है। गुणा अनुगुणा, ठीक है, गुण और अवगुण दोनों साथ साथ रहने के कारण लगता था तस्य सप्रसवाह इव, मानो परस्पर उस उनके साथ में ही उत्पन्न हुए हों, ठीक है। ये परस्पर विरोधी गुण जो थे राजा दिलीप में, साथ साथ रहने के कारण लगता था कि ये परस्पर विरोधी गुण उनमें साथ साथ ही उत्पन्न हुए हों। क्या विरोधी गुण थे? ज्ञान होने पर भी मौन रहना, ये एक विरोधी गुण कहलाता है। तो ज्ञाने मौनम क्षमा शक्तौ त्यागे श्लाघा विपर्ययः।
गुणा गुणानुबंध अनुबंधित्वात् तस्य सप्रसवायु। ज्ञान होने पर भी मौन इंपॉर्टेंट है, इसलिए दोबारा पढ़ा रहा हूँ। ज्ञान होने पर भी मौन रहना, शक्ति होने पर भी क्षमा कर देना, त्याग देने पर भी प्रशंसा रहित होना, इस प्रकार गुणों और अगुणों के अनुबंधित्वात अनुबंधित्वात का अर्थ होता साथ रात साथ रहने, अनुबंधन से, गुण और अवगुणों, अगुण के अनुबंधन से, इन गुणों के अनुबंधन से, इन गुणों के अवगुणों के साथ साथ रहने के कारण तस्य माने उनके सप्रसवायु, ऐसा लग रहा था कि साथ साथ में प्रसव हुआ हो, उत्पन्न हुए हों। ऐसा लगता था जैसे साथ साथ में गुण और, और ये अगुण साथ में ही दोनों गुण गुण गुणान मतलब साथ में ही दोनों गुण, ज्ञान होने पर भी मौन रहना, ये दो गुण है, ज्ञान होना और मौन होना, तो दो गुण साथ में ही उत्पन्न हुए हों। अब देखो, अनाकृष्टस्य विषयैः विद्यानां पारदृश्वनः तस्य धर्म तेरासीत् वृद्धत्वं जरसा विना। अनाकृष्टस्य अनाकृष्टस्य आकृष्ट न होने वाले, अनाकृष्टस्य मतलब आकृष्ट न होने वाले, आसक्त न होने वाले, विषयैः विद्यानाम, विषयैः विद्यानाम, विद्याओं में पारंगत, विषयों में, विषय ही माने विषयों में, अनाकृष्टस्य विषयैः, इतना ऐसे पढ़ो यहां से इधर, अनाकृष्टस्य विषयैः, विषयों में अनाकृष्ट अर्थात विषयों में आकृष्ट न रहने वाले, विषयों में आकृष्ट न होने वाले, ठीक है। विद्यानाम पारदृश्वनः, विद्यानाम पारदृश्वनः, विद्याओं में पारंगत, तस्य धर्मः धर्मरतेः आसीत, तस्य धर्मरतिः आसीत, उनकी धर्म में रति थी, धर्म में प्रेम था उस राजा दिलीप का। क्या था? धर्म रतेः, रतेः आसीत, तस्य धर्म रतेः आसीत, उनकी धर्म में प्रीति थी। वृद्धत्वम जरसा बिना, वृद्धत्वम बिना, जरसा माने वृद्धावस्था के बिना ही वृद्धत्व था। वृद्धत्वम जरसा बिना, बिना वृद्धावस्था के ही उनमें वृद्धत्व था, वृद्धापन था, यानी बूढ़ों जैसे नियम थे। अनाकृष्टस्य विषयैः, विषयों के प्रति अनाकृष्ट, विद्यानाम पारदृश्यनः, विद्याओं में पारंगत, तस्य धर्म रतेः आसीत। रति, रति माने जानते हो, श्रृंगार रस की रति क्या होता है? स्थायी भाव रति मीन्स होता है प्रेम।
तो तस्य धर्म रतेह आसीत, उनकी धर्म में रति थी। तो वृद्धत्वम जरसा बिना, उनकी वृद्धा, जरसा माने वृद्ध होने, वृद्ध होना, जरसा माने बूढ़ा। तो जरसा बिना यानी वृद्धता के बिना ही उनमें वृद्धत्व था, यानी बुढ़ापे के बिना ही उनमें वृद्धापन दिखाई देता था, यानी ऐसे विचार उनके थे जैसे बूढ़ों बुजुर्गों के होते हैं। प्रजानां विनयाधानाद रक्षणाद भरणादपि सपिता पितरस्तासां केवलं जन्म हेतवः। प्रजानां विनयादाधानात्, विनयात आधानात्, विनय आधानात्, विनय धारण कराने के कारण, प्रजानाम प्रजाओं को विनय धारण कराने के कारण, या विनय धारण कराना कह सकते हो तो ये कह दो कि प्रजाओं को शिष्टाचार या प्रजाओं प्रजाओं को सदाचार की शिक्षा देने, प्रजाओं को विनयात आधानात विनय धारण कराने से, रक्षणात भरणात अपि रक्षा करने एवं भरण पोषण करने, यानी वस्त्र आदि देकर उनका लालन पालन लालन पोषण पालन पोषण करने से, स पिता वे राजा दिलीप ही, स पिता पितरः तासाम केवलम जन्म हेतवा। स पिता मतलब वे पिता थे। प्रजानाम विनयादाधानात्, प्रजाओं में विनय धारण कराने से, रक्षणात् रक, प्रजा की रक्षा करने से, भरणात् प्रजा का पालन पोषण करने से, स पिता वे राजा दिलीप पिता थे। और पितरः तासाम और उनके पिता केवलम जन्म हेतवा, केवल जन्म के हेतु थे। जो प्रजा के पिता थे, ओरिजिनल पिता कौन थे? ओरिजिनल पिता तुम्हारे थे राजा दिलीप, लेकिन जो पिता उनके वास्तविक जिन्होंने जन्म देने वाले जो थे तो वो केवल जन्म हेतवा थे, जन्म के कारण थे वे पिता। असली पिता कौन थे? राजा दिलीप थे। तो प्रजानाम विनयादाना विनया विनय आधानात्, ठीक है, प्रजाओं में विनम्रता धारण कराने से, रक्षणात् रक्षा करने से, भरणात् अपि और भरण पोषण भी करने से स पिता वे राजा दिलीप पिता थे। और पितरः तासाम माने उन सबके, पितरः माने पिता, केवलम केवल जन्म हेतवा जन्म के हेतु थे। दुदोह गाम सयज्ञाय शस्याय मघवा दिवम संपद विनिमयो भो संपद विनिमये नो भो विनयेन उभौ दधतु भुवन द्वयम।
दुदोह गाम, दुदोह माने दुहता था, गाम माने पृथ्वी को, दुदोह गाम, गाम माने पृथ्वी को, दुदोह माने दुहता था, सा माने वह, यज्ञाय माने यज्ञ से, यज्ञ के लिए, यज्ञाय मीन्स यज्ञ के लिए वो राजा दिलीप पृथ्वी को दुहता था, दुदोह गाम पृथ्वी को दुहता था, सा यज्ञाय वो राजा दिलीप यज्ञ के लिए, शस्याय मघवा दिवम, शस्याय माने फसल के लिए, अन्न के लिए, मघवा माने इंद्र, दिवम माने स्वर्ग का, और इंद्र अन्न के लिए स्वर्ग को दुहता था, इंद्र अन्न के लिए स्वर्ग को दुहता था, और वो यज्ञ के लिए पृथ्वी को दुहता था, और इंद्र अन्न के लिए स्वर्ग को दुहता था। संपद विनिमय एन उभौ, विनिमयेन उभौ, संपद विनिमयेन, संपत्ति के आदान प्रदान से, संपत विनिमयेन उभौ, उभौ माने वे दोनों, संपत्ति के विनिमय से, संपत्ति के आदान प्रदान से, उभौ माने वे दोनों, दधतु भुवन द्वयम, वो दोनों लोकों को धारण करते थे, दिलीप व इंद्र दोनों लोकों को धारण करते थे, वे दिलीप व इंद्र दोनों लोकों को धारण करते थे। कौन? राजा दिलीप। ठीक है, संपद विनिमयेन उभौ माने वे दोनों, संपद विनिमय में संपत्ति के आदान प्रदान से, विनिमय से दोनों भुवनों को धारण करते थे। शौ अपि वे, हाँ, द्वैश्य अपि सम्मतः शिष्टः तस्या आर्तस्य यथौषधम त्याज्यौ दुष्टः प्रियो अपि आसीत अंगुली उरग उरगक्षताः। ठीक, तो द्वेषो अपि सम्मतः, शत्रु भी, शत्रु भी उन्हें सम्मतः माने अभिमत था, माननीय था, सम्माननीय था। शत्रु भी उन्हें यानी राजा दिलीप को सम्मतः था, सम्माननीय था। शिष्टः तस्य आर्तस्य यथौषधम, जैसे रोगी के लिए कड़वी औषधि की तरह सज्जन, ठीक है, जैसे रोगी के लिए कड़वी औषधि कड़वी होती है रोग दूर करने के लिए, उसी तरह सज्जन शत्रु भी उन्हें सम्माननीय था। मतलब दिलीप का मानना यह था कि शत्रु है और वो सज्जन है तो हम अपना आदमी है, ठीक है, सम्माननीय है। तो द्वेष्यो अपि, द्वेष्यो माने होता शत्रु भी, सम्मता माने सम्माननीय था, शिष्टा माने सज्जनता, तस्य माने उसमें, अगर उन तस्य माने उनको, शिष्टा माने सज्जन, सज्जन शत्रु भी सम्मानीय था। आर्तस्य यथा औषधम, जैसे रोगी के लिए कड़वी दवाई। त्याज्यो दुष्टः प्रियो अपि, और प्रिय व्यक्ति भी त्याज्य था, त्याज्यो दुष्टः, दुष्ट प्रिय व्यक्ति भी, जो व्यक्ति दुष्ट था और वो प्रिय भी था तो वो उनके लिए त्याज्य था। जो व्यक्ति मतलब जो दुष्ट स्वभाव वाला प्रिय व्यक्ति उनके, अगर उन दुष्ट स्वभाव है, उनका अपना प्रिय व्यक्ति है तो वो भी उनके त्याग, त्याज्य था। जैसे कैसे? अंगुली उरग क्षताह, क्षता माने डसी हुई, घायल, उरग माने सर्प, अंगुली माने अंगुली। जैसे सर्प से डसी हुई अंगुली त्याज्य होती है, सर्प डसले तो यार अंगुली काट दो तो विष नहीं चढ़ेगा, ठीक है, उंगली में काटे तो उंगली उतनी काट दो ज्यादा ठीक है, तो वो उंगली प्रिय भी है आपकी ना, लेकिन अब क्या हुआ, अब वो दुष्ट हो गई क्योंकि वो उसी उंगली के कारण आप मर भी सकते हैं, तो सर्प ने काटा है तो उंगली काटो, प्रेम नहीं उंगली से। राजा दिलीप ऐसे थे। राजा दिलीप कैसे थे कि वो सज्जन शत्रु को भी अपनाते थे और दुर्जन मित्र को भी दुत्कारते थे। तो त्याज्यो दुष्टः प्रिय अपि, प्रिय होने पर भी दुष्ट व्यक्ति त्याज्य था, ठीक उसी प्रकार जैसे सर्प से डसी हुई उंगली त्याज्य होती है। सबेलाव अप्रलायाम परिखीकृत सागराम अनन्य शासनामुर्वीम शासकैक पुरीम यु। सा माने वह वेलाव, वेलव अप्र, अप्रवलयाम, ठीक है, वेलाव प्रवलयाम, प्रवलयाम माने होता परकोटा, परकोटा समुद्र में होता है। तो सामान्य उसने वेलव प्रवलयाम तट रूपी परकोटे वाली समुद्र परिखीकृत खाई से गिरी। परिखीकृत माने खाई से घिरी, ठीक। परिखीकृत माने, परिखीकृत माने होता परिखी बना लिया, मतलब खाई बना लिया। परिखीकृत सागराम, उसने समुद्र तट रूपी परकोटे वाली पृथ्वी जो समुद्र रूपी खाई से घिरी हुई थी। खाई, पृथ्वी की खाई क्या है, ठीक है, ये समुद्र भरा हुआ, इसमें पृथ्वी ये डूबी हुई है, तो चारों तरफ से जल है, यानी खाई तो बनी हुई है, खुदी हुई। तो सब वेलाव प्रबलयाम परिखीकृत सागराम अनन्य शासनम उर्वीम शासकैक पुरीम यु. शासकई शशासैक, शशासई माने शासन करता था, एक पुरीम माने एक पुरी की भांति, एक पुरीम यु माने एक नगरी के समान शासन किया। वेला प्रवलयाम माने समुद्र तट रूपी परकोटे से, परिखीकृत माने खाई के रूप में, सागर से खाई के रूप में, अनन्य शासन शासनाम उर्वीम, उर्वीम माने जो पृथ्वी थी, जो समुद्र रूपी परकोटे से घिरी हुई है, समुद्र रूपी खाई से, तट रूपी परकोटे और समुद्र रूपी खाई से घिरी हुई है, उस पृथ्वी का राजा दिलीप ने एक पुरी की भांति, एक नगरी की भांति शासन किया था। ठीक है, अनन्य शासनाम उर्वीम, उर्वी माने होता है पृथ्वी, शासना माने शासन किया था, शशासई माने शासक की शासन किया था, एक पुरी माने एक नगरी की भांति, राजा दिलीप ने एक नगरी की भांति शासन किया था। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सभी को जुड़ने के लिए। हाँ चलिए, रुक रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है भाई रेणु वर्मा, क्या नेटवर्क प्रॉब्लम है? चलिए अच्छा बताइए, आप सभी लोग एक बार बताइए कि सबको आवाज क्लियर आई कि एक दो लोगों को कटी? जिसको जिसको आवाज कट रही हो वो बताए जरा हमको। हाँ फिर से देख लीजिएगा वीडियो, अगर नेटवर्क प्रॉब्लम हो आप, आपके तरफ तो फिर से देखिएगा वीडियो, ठीक है। हाँ आ रही है, बहुत अच्छा है। शैलेंद्र गिरी, निमिष कुमारी, आयशा वर्मा, रेणु वर्मा, अरशाद सिद्दीकी, प्रज्ञा वर्णवाल, सभी का स्वागत हम चैनल पर बहुत पहले कर चुके हैं और अब भी स्वागत है। संदीप तिवारी जरा हिंदी में लिखिए, वॉइस क्या है? नाइस एक्सप्लेन मिश्रा खुशी। बताइए आर एस बी बी चौधरी, क्या पूछना चाहते हैं आप? संस्कृत दिग्दर्शिका में थोड़ी प्रॉब्लम होती, सबको होती, आप एक वीडियो को दो तीन बार देखिए, हम इसको रिपीट करवाएंगे, ऐसा नहीं है। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे, जब दो माह परीक्षा के बचेंगे तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पर हमारे वीडियोस चलेंगे जबरदस्त, और लिख लिख के आप सबको देंगे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे। काहे टेंशन ले रहे हो? बारह क्लास में हिंदी में संस्कृत के क्वेश्चन आंसर आते हैं? हाँ आते हैं, आर एस पी बी चौधरी आते हैं क्वेश्चन, लेकिन सामान्य हिंदी वालों के लिए नहीं आते हैं, साहित्य हिंदी वालों के लिए आते हैं, ठीक है। हाँ संदीप जी समझ गए, ठीक है।
बाकी जिसको समझ में नहीं आया भैया दोबारा आप पढ़ लीजिएगा। अंशु सिंह अनुज, ठीक है, मैं जब भी व्हाट्सएप खोलूँगा देखूँगा, सबको पीडीएफ मिल जाएगी, भेज दूँगा भाई। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही है, चलिए चलिए भेज रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद सभी को जुड़ने के लिए, मिलते हैं कल नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।